Kartik Aaryan Tiwari, जन्म 22 नवंबर 1990 एक भारतीय अभिनेता हैं जो हिंदी फ़िल्मों में काम करते हैं। इंजीनियरिंग में डिग्री हासिल करने के बाद उन्होंने लव रंजन की दोस्त फ़िल्म प्यार का पंचनामा 2011 से अभिनय की शुरुआत की। उन्होंने रोमांस आकाशवाणी 2013 और कांची 2014 में अभिनय किया, लेकिन ये उनके करियर को आगे बढ़ाने में विफल। मॉडलिंग करियर शुरू किया और फ़िल्मों के लिए तीन साल तक असफल ऑडिशन देने के बाद उन्होंने क्रिएटिंग कैरेक्टर्स इंस्टीट्यूट से एक्टिंग का कोर्स किया। अपनी पहली फ़िल्म साइन करने के बाद ही उन्होंने अपने माता पिता को अभिनेता बनने की इच्छा के बारे में बताया। प्रारंभिक जीवन और कार्य 1990 टू 2017 कार्तिक तिवारी, बाद में आर्यन, एक का जन्म 22 नवंबर 1990 को ग्वालियर, मध्य प्रदेश में हुआ था। डॉन उनके माता पिता दोनों डॉक्टर हैं। उनके पिता डॉ मनीष तिवारी, एक बाल रोग विशेषज्ञ हैं और उनकी माँ डॉ माला तिवारी, एक स्त्री रोग विशेषज्ञ हैं। उन्होंने नवी मुंबई के DY Patil college on of engineering से बायोटेक्नोलॉजी में इंजीनियरिंग की डिग्री हासिल की, जबकि गुप्त रूप से फ़िल्म में करियर बनाने की महत्वाकांक्षा रखते थे। चार पाई उन्होंने कहा है कि वह ऑडिशन में भाग लेने के लिए अपनी कक्षाएँ छोड़ देंगे और दो घंटे की यात्रा करेंगे। टी. अत्तर आर्यन ने यूनिवर्सिटी में रहते हुए आर्यन को रंजन की कॉमेडी प्यार का पंचनामा टू 2015 और सोनू के टीटू की स्वीटी 2018 में व्यावसायिक सफलता मिली, बाद वाली उनकी सफल फ़िल्म के रूप में उभरी। उन्होंने रोमांटिक कॉमेडी लुका छुपी और पति पत्नी और वो दोनों 2019 और comedy horror film Bhool Bhulaiyaa 2 2022 में अभिनय करके और प्रसिद्धि हासिल की। इनमें से आखिरी उनकी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली रिलीज़ के रूप में उभरी और उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के फ़िल्म फेयर पुरस्कार के लिए नामांकन मिला। उन्होंने थ्रिलर धमाका 2021 और फ्रेडी 2022 में टाइप के खिलाफ भी अपने अभिनय करियर के अलावा आर्यन कई ब्रांडों और उत्पादों का समर्थन करते हैं और पुरस्कार समारोहों की सह मेजबानी भी करते हैं। वह फोर्ब्स इंडिया की 2019 की सेलिब्रिटी 100 सूची में शामिल हुए। कॉलेज के अपने तीसरे वर्ष में रहते हुए आर्यन ने लव रंजन की दोस्त फ़िल्म प्यार का पंचनामा 2011 से अपने अभिनय की शुरुआत की, जिसमें दिव्येंदु शर्मा, रायो एस बखिरता और नुसरत भरूचा ने अभिनय किया, जो तीन युवाओं द्वारा सामना की गई रोमांटिक परेशानियों के इर्द घूमती है। दस। उन्हें फेसबुक पर फ़िल्म के लिए कास्टिंग कॉल मिली और छह महीने तक ऑडिशन देने के बाद उन्हें भूमिका मिल गई। टार, चूँकि उस समय उनके पास सीमित वित्तीय साधन थे, इसलिए वह ट्वेल्व अन्य महत्वाकांक्षी अभिनेताओं के साथ एक अपार्टमेंट में रहते थे और उनके लिए खाना बनाकर पैसा कमाते थे।
ग्यारह, प्यार का पंचनामा में उनका किरदार चार मिनट का है मोनोलॉग, उस समय तक किसी हिंदी फ़िल्म के लिए किए गए सबसे लंबे एकल दृश्यों में से एक था। बारह रेडिफ डॉट कॉम के लिए इसकी समीक्षा करते हुए शेख अयाज ने पाया कि आर्यन की महिलाएँ जैसी हैं वैसी ही क्यों हैं और उन्हें कभी भी समझा नहीं जा। प्यार का पंचनामा की रिलीज़ के बाद आर्यन ने अपनी माँ के आग्रह पर इंजीनियरिंग की डिग्री पूरी की। शवाणी 2013 में एक बार फिर रंजन और भरूचा के साथ काम किया, जो नामधारी प्रेमियों के बारे में है, जो तब अलग हो जाते हैं जब वाणी की शादी एक अपमानजनक पति से हो जाती है। एज बीस, द हिंदू के सुधीश कामत ने भारत में 2014 में कास्ट किया। आठ, यह एक महिला की न्याय की तलाश के बारे में एक नाटक है, जब उसके पति की राजनेताओं द्वारा हत्या कर दी जाती है, जिसमें आर्यन ने शीर्षक चरित्र, मिष्टी द्वारा अभिनीत, की प्रेमिका की भूमिका निभाई है। संक्षिप्त भूमिका के बावजूद आर्यन घई के साथ काम करने के लिए इस परियोजना पर सहमत हो गए। 2015 में आर्यन ने रंजन की कॉमेडी सीक्वल प्यार का पंचनामा टू में अभिनय किया, जिसमें उनके और भरूचा सहित कुछ मूल कलाकारों को बरकरार रखा गया और अभिनेता ओमकार कपूर और सनी सिंह को जोड़ा गया।